Hello everybody, welcome to exam focus by Saurabh. आज मैं आपको मैथ्स के कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिक्स बताने वाला हूँ और ये जो ट्रिक्स हैं ये आपको तीन से पाँच सेकंड के अंदर आपको कैलकुलेशन करके देंगे। तो आइए मैं आपको आज Multiplication सिखाऊंगा। Multiplication if multiplication if the multiplier is nine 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 and so on. तो कहने का मतलब कि मैं सीधा सीधा आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ और बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सपोज कीजिए कि मैं आपको एक नंबर दे रहा हूँ थ्री ट्वेंटी नाइन और this is multiplied by nine nine nine. Okay, now this is called, the पहला टर्म जो है उसे हम कहते हैं मल्टीप्लिकैंड। मैं लिख देता हूँ M U L T I multiplicand, और जो दूसरा टर्म है उसे हम कहेंगे मल्टीप्लायर। ओके, तो अब हम करते क्या क्या है, तो आप ज़्यादातर एग्जाम में आप कन्वेंशनल अप्रोच यूज़ करते होंगे, three twenty nine into nine nine nine, ऐसे तो तीन से पाँच मिनट आपके निकल जाएंगे सिर्फ कैलकुलेशन करने में। तो फिर आप क्वेश्चन क्या सॉल्व कीजिएगा, और इतने देर में तो कई लोग लीड भी ले लेंगे आपसे। सो द थिंग इज, मैं आपको पाँच सेकेंड में ये क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा। आइए मैं आपको प्रोसेस से दिखाता हूँ इसे सॉल्व कैसे करते हैं। स्टेप वन, देखिए ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का ये उस केस में जब नंबर ऑफ मल्टीप्लिकेंड जो है is equal to multiplicand is equal to multiplier, तो ये इस केस के लिए, मतलब यहाँ तीन डिजिट आपको दिख रहे हैं थ्री टू नाइन, दूसरे साइड भी तीन डिजिट दिख रहे हैं three two nine, is equal to या उससे ज्यादा हो इन दैट केस। तो चलिए पहला स्टेप जो होगा थ्री ट्वेंटी नाइन जो पहला पार्ट है, सपोज कर लीजिए ये एल एच एस है और दूसरा पार्ट को आप एज्यूम कर लीजिए ये आर एच एस है। तो मैं एल एच एस लेकर चल रहा हूँ, थ्री ट्वेंटी नाइन में से आप एक माइनस कर दीजिए और ये हो गया थ्री ट्वेंटी एट। सेकेंड पार्ट क्या करना है आपको, स्टेप टू। स्टेप टू में हम क्या करेंगे, नाइन नाइन्टी नाइन में से जो हमारा आंसर आया थ्री ट्वेंटी एट उसको सिंपली माइनस कर दीजिए, तो क्या बचेगा one seven and six. So the answer will be three two eight पहला part and then seven six seven one. This is the answer of multiplication. अब आप इससे कन्वेंशनल अप्रोच से सॉल्व करके देखिए, answer would be the same. Okay friends, मैं आपको एक और क्वेश्चन दे रहा हूं, बहुत बेसिक सा, आप हमारे साथ ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को। तो देखिए क्वेश्चन है forty six into ninety nine very simple. तो आप इस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करेंगे? सबसे पहले आप इसे एल एच एस मान लें, दूसरे पार्ट को आर एच एस मान लें। तो पहला पार्ट एल एच एस में से आप वन सब्सट्रैक्ट करते हैं तो forty six minus one that is equal to forty five. दूसरा पार्ट क्या है? नाइन्टी नाइन। अब नाइन आर एच एस का पार्ट आप यहाँ लिख लें, आर एच एस, ये सेकंड स्टेप है हमारा। तो इसमें नाइन्टी नाइन में से क्या माइनस करेंगे? फोर्टी फाइव। तो ये आपका हो गया नाइन में से फाइव फोर और नाइन में से four five. So the answer is four five five four. पहले ये पार्ट लिखेंगे फिर ये पार्ट लिखेंगे, तो ये आपका Multiplication का आप मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हैं आपका आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो आप ही बताइए ये क्वेश्चन तीन से पाँच सेकंड में सॉल्व हो सकता है या नहीं। तो ये माइंड में कैलकुलेशन, इतना कैलकुलेशन जब आप प्रैक्टिस खूब अच्छे से करेंगे तो ये सारे कैलकुलेशन आपके माइंड में हो जाएंगे। चलिए एक फाइनल क्वेश्चन हम और करते हैं और इससे आपका सारा कॉन्सेप्ट मैं समझता हूँ क्लियर हो जाएगा। तो जो एग्जाम्पल है nine four two six seven eight, तो आप देखें नहीं, इस क्वेश्चन को सॉल्व भी करते चलें, और nine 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 nine. तो एग्जामिनर आपको इसी तरह के क्वेश्चन देगा जिसमें ट्रिक इन्वॉल्व होगा, क्योंकि वो चेक करेगा और यहाँ पर आप लीड ले सकते हैं और सब स्टूडेंट से जो कन्वेंशनल अप्रोच से जाएंगे। तो ऐसे इतने बड़े क्वेश्चन देखकर तो पहले ही आधे स्टूडेंट अपना हैंड्स अप कर देंगे और लंबे कैलकुलेशन में लग जाएंगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, एल एच एस एज्यूम कर लेना है, आर एच एस दूसरे पार्ट को एज्यूम कर लेना है। अब सीधा सीधा हम nine four two six seven eight से एक सब्ट्रैक्ट कर देंगे और ये हो जाएगा nine four two six seven seven. तो ये हमारा एल एच एस का आंसर आ गया। अब आर एच एस में हम क्या करते हैं, जो nine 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 है उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, जो आंसर हमारा आया है सिंपल। तो ये हो जाएगा आपका नाइन में से सेवन टू इस तरफ, फिर टू आएगा, नाइन में से सिक्स थ्री, नाइन में से टू सेवन, नाइन में से फोर फाइव और नाइन में से नाइन ज़ीरो। तो अब आपका आंसर क्या होगा, जो nine four two six seven seven L H S का पार्ट था, साथ में zero five seven three double two, ये आंसर आपका Multiplication का आएगा। अब बोलिए ये ट्रिक कैसा लगा आपको, और अगर आपको ये ट्रिक अच्छा लगा तो आप ज़रूर हमें लाइक करके बताएं। और नेक्स्ट जो पार्ट हम करेंगे तो देखिए ये है टाइप टू, जहाँ पर मल्टीप्लिकेंट का जो डिजिट है वो मल्टीप्लायर से कम है। जैसा कहने का मतलब, अगर मैं आपको एक एग्जांपल से समझाऊं कि सिक्सटी सेवन एज्यूम कर लीजिए, ये मल्टीप्लिकेंट है और उसका मल्टीप्लायर नाइन नाइन नाइन, तो यहाँ पर दो मल्टीप्लिकेंड है, इजंट इट, और मल्टीप्लायर क्या है, तीन है, तो ऑब्वियसली जो मल्टीप्लिकेंड है वो कम है। तो ऐसे केस को हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें कुछ नहीं करना है, बहुत मामूली सा चीज़ है। यहाँ पर आप ज़ीरो लगा लें और सिक्स सेवन को सिक्स सेवन जैसा रहने दें। अब नाइन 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 से मल्टीप्लाई करें। अब देखिए दोनों थ्री डिजिट नंबर बन चुके हैं। अब सेम प्रोसेस हम फॉलो करेंगे और इसका जो आंसर है बिल्कुल पिछले केस की तरह ही निकालेंगे। तो उसमें अब करेंगे कैसे हम, आइए देखते हैं। ओके, तो पहला पार्ट हम एल एच एस और आर एच एस दो पार्ट देखेंगे। एल एच एस में हमारे पास क्या है, zero six seven, R H S में हमारे पास है नाइन नाइन नाइन। तो हम पहला पार्ट क्या करते हैं, एल एच एस से माइनस वन सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो ये हो जाएगा zero six six, isn't it. और दूसरा पार्ट में हम क्या करते हैं, नाइन नाइन्टी नाइन में से जीरो सिक्स सिक्स को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो ये कितना बचेगा, थ्री थ्री नाइन। तो एल एच एस का पार्ट हमारा है zero six six, R H S का हमारा है नाइन नाइन थ्री, तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्स सिक्स नाइन डबल थ्री। तो ये आपका सिंपल सा आंसर, बिल्कुल बिना कोई पेन को ज़्यादा देर कैलकुलेट किए, बिना ज़्यादा दिमाग लगाए आप सिंपली आंसर इस तरह से निकाल सकते हैं। एक और क्वेश्चन हम देखेंगे। ओके, तो एक और क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, ये आप खुद से सॉल्व करें। एग्जाम्पल ये है two forty three into nine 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 nine. तो अब इस केस में आप क्या करेंगे, ज़ीरो लगा लेंगे पहले, ज़ीरो टू फोर थ्री, और बाकी का सारा प्रोसेस आपका सेम रहेगा। तो यहाँ पर इसमें से माइनस वन कर लें, ये एल एच एस है, the second part is R H S, तो टू फोर टू हो जाएगा ये, zero two four two minus करने के बाद। और जब नाइन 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 से आप ज़ीरो टू फोर थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये बन जाएगा सिक्स, ये फाइव, ये सेवन, ये नाइन। अब इन दोनों को आप एक साथ लिख लें, zero two four two nine seven five six, तो आपका आंसर ज़ीरो रहता नहीं है वैसे, तो ये हो गया आपका आंसर। तो ये हो गया टाइप टू के क्वेश्चन, और इतनी सिंपली से आपने जो है नाइन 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 का Multiplication सीख लिया, और नाइन के बाद हम इलेवन का भी सीखेंगे, और कुछ और चीज़ें मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा, और और भी छोटे ऐसे छोटे छोटे जो कैलकुलेशन के ट्रिक्स हैं जो IBPS bank PO में और एसबीआई के पीओ में और SSC CGL वगैरह के एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं aptitude के क्वेश्चन सॉल्व करने में। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा गाइस तो इसे शेयर करें, लाइक करें और हमें सब्सक्राइब करें। और आपको अगर क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप ज़रूर उसे पूछ सकते हैं, अगर हम, हम बिल्कुल कोशिश करेंगे आपके क्वेश्चंस का आंसर देने का। So thank you, keep watching exam focus, have a nice day. जय हिंद, जय भारत।